Hello and जय हिंद student, welcome once again to your own channel sir Tarun Rupani. और आपने मुझे और अपने पेरेंट्स को बेहद प्राउड महसूस करा दिया है। गॉड ब्लेस you, क्योंकि आपके रिजल्ट्स जबरदस्त आए हैं 22। यस, आप सबने हम सबको दिल जीत लिया है आपकी मेहनत से, आपके विश्वास से, और बहुत सारे प्यारे सुपरस्टार्स के रिजल्ट्स आ रहे हैं, मार्क्स मिल रहे हैं मुझे। Many of you have scored 100 in many of the subjects. So बहुत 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 आपको प्यार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो कुछ क्वेश्चंस भी आ रहे हैं। कुछ ने क्वेश्चन पूछा कि सर बेस्ट ऑफ 5 क्यों निकालते हैं और बेस्ट ऑफ 5 कैसे निकालते हैं। चलिए इस क्वेश्चन को टेकअप कर लेता हूं आज। तो पहली बात है बेस्ट ऑफ 5 क्यों निकालते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं, आप जब यूनिवर्सिटीज एडमिशन में एडमिशन लेने जाएंगे तब भी बेस्ट ऑफ 5 ही लिया जाता है। हाँ, जो गवर्नमेंट की यूनिवर्सिटीज हैं वो बेस्ट ऑफ 5 मार्क्स कैलकुलेट कर रही हैं, और इवन इलेवेंथ के एडमिशन में जब आप किसी नए स्कूल्स में जा रहे हैं तो वहां भी आपके बेस्ट ऑफ 5 परसेंटेज मांगे जाते हैं। तो क्वेश्चन आता है सर बेस्ट ऑफ 5 क्यों लेते हैं? तो बहुत सिंपल सा रीजन है, आप 6 सब्जेक्ट्स में अपीयर कर रहे हो, आपने आगे जा करके लेट्स अज्यूम कि आपने साइंस ऑप्ट किया है, आप साइंस के सब्जेक्ट्स को ऑप्ट करना चाहते हो, तो जब आप साइंस सब्जेक्ट ऑप्ट करोगे तो आपको ये जो कॉमर्स वाला सब्जेक्ट है जो आपने लास्ट में अप्लाई किया है, इसको कोई मतलब नहीं है लेने का। तब आप बेस्ट ऑफ 5 में क्या करेंगे, बाकी सारे सब्जेक्ट्स ले सकते हैं, कॉमर्स को इग्नोर कर सकते हैं। हालांकि बेस्ट ऑफ 5 का मतलब यह भी है कि जिसमें सबसे ज्यादा स्कोर्स आए हैं आप उन सब्जेक्ट्स को लीजिए, उन सब्जेक्ट्स को काउंट करिए। अगर कॉमर्स में ज्यादा सब्जेक्ट आया तो मार्क्स आया तो आप ले सकते हैं, जिसमें आपके नंबर कम आए आप उस सब्जेक्ट को क्या कर सकते हैं, इग्नोर या ड्रॉप डाउन कर सकते हैं। बट, बट इसमें बट ये है कि अगर आप साइंस सेलेक्ट कर रहे हैं, आपने इलेवेंथ ट्वेल्थ में साइंस लेना है स्ट्रीम, क्योंकि अब आपको स्ट्रीम सेलेक्ट करना है, तो आपको साइंस आपके सब्जेक्ट में होना चाहिए। बेस्ट ऑफ 5 में साइंस इंक्लूड होना चाहिए प्लस 4 अदर सब्जेक्ट्स। समझ गए? कोई एक सब्जेक्ट आपको छोड़ना है जिसमें आपके स्कोर कम है। सिमिलरली आपने कॉमर्स ले लिया, हाँ आपने तय किया कि आप इलेवेंथ ट्वेल्थ कॉमर्स पढ़ेंगे, आगे कॉमर्स स्ट्रीम में जाना है आपको, इसका मतलब तो आप कॉमर्स सब्जेक्ट को तो जरूर इंक्लूड करेंगे। आपने टेंथ में कॉमर्स लिया था, ये लिया है, तो आप कॉमर्स तो इंक्लूड करेंगे ही करेंगे। आप चाहें तो उस समय साइंस का मार्क्स आप इग्नोर कर सकते हैं। क्या सिर्फ साइंस का? नहीं, आपके वीक सब्जेक्ट्स का मार्क इग्नोर कर सकते हैं, पर यह सब करते समय इंग्लिश को आपको इग्नोर नहीं करना है। इंग्लिश के आपके कोई भी स्कोर आए हों, इंग्लिश बेस्ट ऑफ द 5 में इंक्लूड रहेगा, हर स्ट्रीम में रहेगा।
तो हर हाल में क्या हो रहा है, किसी एक सब्जेक्ट जो कि आप आगे नहीं पढ़ने वाले हैं उसके मार्क्स को आप इग्नोर कर सकते हैं। ह्यूमैनिटीज वाले या आर्ट्स लेने वाले स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने आगे जाके आर्ट्स या ह्यूमैनिटीज लेना है, उनके लिए हिस्ट्री सिविक्स मेन हो जाएगा, उनके लिए कॉमर्स भी क्योंकि उसमें इकोनॉमिक्स का सब्जेक्ट है वो भी मेन हो जाएगा। तो वो चाहें तो साइंस इग्नोर कर सकते हैं, साइंस के स्कोर को इग्नोर कर सकते हैं जिन्होंने आगे जाके ह्यूमैनिटीज देना है। तो इसलिए ये चलन है, इसलिए ये ट्रेंड है ये वाला। क्या समझ गए? फाइव सब्जेक्ट्स को लिया जाता है, फाइव बेस्ट सब्जेक्ट्स को लिया जाता है, including English and your main subject which you are going to opt for the 11th and 12th। समझ गए क्यों फाइव सब्जेक्ट लेते हैं? अब आता है सर बेस्ट ऑफ द फाइव निकालें कैसे? तो आपका ये रिजल्ट रहा, एक स्क्रीन पे मैंने आपने एक डेमो रिजल्ट रखा है आपके लिए। आपको बस क्या करना है, आपको टोटल मार्क्स के एरिया को नहीं देखना है, आपको आना है इस परसेंटेज मार्क्स वाले में, क्योंकि ये आउट ऑफ हंड्रेड है, आपके सेमेस्टर वन और टू का टोटल है ये। याद रखिएगा सेमेस्टर टू इंक्लूडिंग है, इसके अंदर आपके प्रैक्टिकल और प्रोजेक्ट वर्क्स भी इंक्लूडिंग है। तो आपको इंग्लिश लेना ही लेना है, पहली चीज आपने इंग्लिश ले लिया। आपको हिंदी इंक्लूड करना चाहिए अगर आपको लगता है कि आगे आप हिंदी इंक्लूड करना चाहते हैं। और लेट्स से ये जो स्टूडेंट है ये कॉमर्स लेना चाहता है, ये स्टूडेंट का मैंने जो आगे डिजायर है, स्ट्रीम है, पूछा, तो इस स्टूडेंट ने कहा सर मुझे कॉमर्स लेना है, तो उसको बेस्ट ऑफ फाइव में इंग्लिश ले लेना चाहिए, हिंदी ऑब्वियस बात है इंक्लूड कर लेना चाहिए, हिस्ट्री सिविक्स के भी मार्क्स 73 अच्छे हैं। ये जो 68 मार्क्स है मैथ्स का, तो ये तब लेना चाहिए अगर आगे कॉमर्स विथ मैथ्स लेना चाहता है स्टूडेंट, तब आप इसको क्या करेंगे, काउंट जरूर करेंगे, ठीक है, 68 ले लेंगे। बट क्योंकि स्टूडेंट को कॉमर्स लेना है आगे जाकर के, इस इस डेमो स्टूडेंट का जो मैंने नंबर दिया है, उसको इस सब्जेक्ट को, साइंस को इग्नोर कर देना चाहिए। तो बेस्ट ऑफ फाइव में साइंस क्यों हटा दिया हम लोग ने? क्योंकि साइंस में मार्क्स उसके कम है और आगे वैसे भी कॉमर्स ऑप्ट करना है स्टूडेंट को, तो साइंस के मार्क्स को इग्नोर कर देंगे। कॉमर्स का मार्क्स लास्ट में 87 दिख रहा है, इसको ले लेंगे। अब इसको ऐड कर देंगे, तो आपने वो सब्जेक्ट हटा दिया जिसमें मार्क्स आपके सबसे कम थे, एक चीज। दूसरा, वो सब्जेक्ट आपने आगे ऑप्ट भी नहीं किया है, आपने आगे वाले जब आप इलेवेंथ ट्वेल्थ में स्ट्रीम करें तो उस सब्जेक्ट को नहीं लेना चाहते, उसको छोड़ दीजिए। अब आप टोटल कर दीजिए इसका, पांच सब्जेक्ट्स मैंने ले लिए हैं। साइंस इसलिए इग्नोर कर दिया इस वाले ग्रुप में क्योंकि इसमें स्टूडेंट ने साइंस आगे ऑप्ट नहीं करना है। जब आप टोटल करेंगे अर्थात प्लस करेंगे, आपका टोटल आ जाएगा 395। यस, इस पूरे का टोटल आएगा 395, साइंस को इग्नोर करते हुए। तो ये बेस्ट ऑफ फाइव का टोटल आ गया आपके पास। जब आपके पास टोटल आ जाए मार्क्स, जब आपके पास टोटल मार्क्स आ जाए, आपको परसेंटेज निकालना है, तो परसेंटेज निकालने का बहुत आसान तरीका क्या करिए, टोटल मार्क्स, क्योंकि सारे मार्क्स आउट ऑफ 100 है, आप सिंपली 5 से डिवाइड कर दीजिए। हाँ, टोटल मार्क्स डिवाइड बाय 5 कर दीजिए, आपका बेस्ट ऑफ द 5 का परसेंटेज आ जाएगा। सिमिलरली 6 का होता तो आउट ऑफ 6 डिवाइड कर देते। सर 5 कैसे आया? क्योंकि देखिए यहां पे टोटल आता 500 इंटू 100, ठीक है, उसी से मैंने सिंप्लीफाई कर दिया। हमारे केस में 395 divided by 5, this gives you कितना आ रहा है, 79%। तब ये स्टूडेंट बता सकता है कि मेरा 79% आ रहा है। इसी तरह से आपको यस एक सब्जेक्ट जो आप आगे ऑप्ट नहीं करने वाले हैं उसको इग्नोर करते हुए बाकी 5 सब्जेक्ट्स को टोटल करना है और सिंपली 5 से डिवाइड कर देना है। समझ में आ गया होगा तो लाइक प्रेस कर देना, हाँ अपने फ्रेंड्स क्लासमेट्स को शेयर कर देना जो अभी भी डाउट में है कि बेस्ट ऑफ द 5 कैसे निकालें। So thank you and love you and God bless you. Bye from now.